देखिए, अगर आप DigiLocker में जब लॉगिन करने जाते हैं तो यहाँ पर आप साइन इन करते हैं, अपना यूज़र नेम डालते हैं और यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर करते हैं तो आपको एरर आता है Username Or Pin is incorrect, please try again. तो यहाँ पर हो सकता है आप अपना यूज़र नेम गलत डाल रहे हैं या फिर पासवर्ड गलत डाल रहे हैं। तो मोस्ट केसेस में आप DigiLocker का इतना यूज़र नेम याद नहीं रखते हैं, तो आपके पास दो ऑप्शन हैं। या तो आप अपना आधार कार्ड लें, अगर आपको उसका नंबर याद है तो यहाँ पर वो इंटर करें, ठीक है, और यहाँ पर पासवर्ड डालें। अगर इससे नहीं हो रहा है, आप बराबर, आपको बराबर यूज़र नेम या बराबर आधार कार्ड नहीं याद है, सिंपली फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पे क्लिक कर दें। उसके बाद आपसे आपका फ़ोन नंबर पूछेगा या फिर आधार नंबर पूछता है तो आपको वहाँ पर डालना है, जो भी पूछेगा वहाँ पर आप डालिए, फॉरगेट पिन पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर आधार कार्ड या मोबाइल नंबर जो भी पूछ रहा है आप डालिए, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दिया, नेक्स्ट नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पिन फॉरगेट करने का तरीका आ जाएगा। आप सिंपली अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर लॉगिन भी कर सकते हैं। तो अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।